Hello everyone, this is Anjali Kushwaha and welcome to my channel. आज कर रहे हैं हम इलिस्ट्रेशन नाइन। इलिस्ट्रेशन नाइन में हमें टोटल एसेट्स कैलकुलेट करके बताना है कि फॉर्मूला क्या है। Assets is equal to capital plus liability. Assets हम बार बार इक्वेशन में, बेसिक इक्वेशन में कर रहे थे ना कि एसेट्स क्या होती हैं, टोटल कैपिटल और लाइबिलिटी के बराबर होती हैं। कैपिटल और लाइबिलिटी जितना होगा उतना ही क्या होगा, एसेट्स होगा। ये तो हमने पढ़ा है ना। अब हमसे पूछा गया है कि आपको एसेट्स कैलकुलेट करके बतानी है कि कितनी है। तो देखो, कैपिटल हमारे पास कितने का है, सेवेंटी थाउजेंड का है, और लाइबिलिटीज़ कितनी है, फोर्टी थाउजेंड है। हमने फॉर्मूला अपना लिख दिया, assets is equal to capital plus liability. Capital जितना है उतना हमने लिख दिया और जितनी लाइबिलिटी है हमने वो भी लिख दिया है। अब दोनों को प्लस कर देंगे, हमारा टोटल एसेट्स आ जाएगा। ठीक है, अब इलिस्ट्रेशन टेन देखते हैं। देखिए इलिस्ट्रेशन टेन में क्या है, इसमें भी हमें एसेट्स बतानी है कि टोटल एसेट्स कितनी है। थोड़ा लेंदी कर दिया है। कैपिटल कितने का है, फोर लाख का है। अब यहाँ पे डायरेक्टली लाइबिलिटी नहीं दी है, लाइबिलिटीज़ में क्या क्या आती हैं हमने हेडिंग्स में देखा है। क्रेडिटर हमारी लाइबिलिटीज़ होते हैं, लोन अगर हमने लिया है वो लाइबिलिटीज़ होती हैं। अगर क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें आती हैं तो बिल्कुल माइंड शार्प करके रखना कि ये जो भी चीज़ें लाइबिलिटीज़ के नीचे हमने हेडिंग में लिखी थी वो सब लाइबिलिटीज़ ही हैं। ठीक है, क्रेडिटर थ्री लाख है। Revenue earn during the period, जो भी रेवेन्यू अर्न हुआ है पूरे पीरियड में वो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, और एक्सपेंसेस जो इनकर्ड हुआ है उस पीरियड में वो कितने का है, टू लाख का है। Value of unsold stock two lakh. तो वैल्यू ऑफ अनसोल्ड स्टॉक से हमें कुछ लेना देना नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी हमारे पास है, ये अनसोल्ड है, इसे सोल्ड किया ही नहीं है, तो दो लाख का है हमारे पास। फॉर्मूला हम दोबारा लिखेंगे, assets is equal to liabilities plus capital. Capital में हम क्या करते थे, प्रॉफिट को, प्रॉफिट अगर होता था तो क्या करते थे, उसे प्लस करते थे। तो यहाँ पे प्रॉफिट हमने क्या लिख दिया, creditor capital plus capital plus profit. Creditor कितने का है, थ्री लाख का है। कैपिटल कितने का है हमारे पास, फोर लाख का है, और प्रॉफिट कितने का है, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का है, लेकिन उन्होंने एक्सपेंसेस भी दिए हैं। तो जो भी प्रॉफिट होता है, हमने मैचिंग कॉन्सेप्ट में अपने पढ़ा था कि एक अकाउंटिंग पीरियड में जो भी हमें प्रॉफिट होता है, जो भी हमें रेवेन्यू होता है, रेवेन्यू को अर्न करने में जितना भी खर्च हुआ है, जो भी एक्सपेंसेस हुए हैं, हम उसे क्या करते हैं, उसी साल के रेवेन्यू से माइनस करते हैं। तो हम एक्सपेंसेस को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। माइनस करने के बाद हमारा कितना आएगा, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने क्या कर दिया, सेवन लाख में प्लस कर दिया। अब हमारा टोटल एसेट्स निकल के क्या आ गया, ये आ गया twelve lakh fifty thousand. Twelve lakh fifty thousand में जो अनसोल्ड स्टॉक है ना वो भी इंक्लूड है। ठीक है, क्योंकि ये अभी बिका तो है नहीं, तो ये इसी में इंक्लूड है। ओके।